आपने माता पिता याद करने वाले बहुत कम लोग है लिकिन जो अपने माता पिता का शिर्वाद लेते हैं वैं हमेशा धन्धान्य और खुशियों से भरे रहते हैं लेकिन यह उस्तौभाग्य कुछ ही लोगों को प्राप्त हो पाता है बताया जाता है कि माता पिता भगवान का स्वरूप होते हैं, माता पिता के चर्णों की धूल मात्र से ही सारे पाप धूल जाते हैं और नया जीवन प्राप होता है ऐसा ही मामला मेल पुरी जनपद के कसबा बेवर्निवाती उपदेश सिंग चोहान पूर विधायक का है चोहान ने हमेशा देश भक्ती और समाज सेवा का काम बढ़े में पुनता और शालीनता से किया सारे जिन्दगी समाज की सेवा करते करते 57 साल की अवस्था में बिमारी के चलते अचान खिर देगती रुख जाने के कारण हम सब को छोड़ कर चले कर उनके बेटे पंकस सिंग चोहान तथा पवन सिंग चोहान ने उनके नाम का अलग जलाया उन्हीं के पद चिन्नों पर चल कर समा सेवा की आज बेवर ब्लॉक में ही नहीं मेनपुरी जन्पद में उन्होंने अपने पिता की जत्त था पिता का नाम रोशन करने का काम किया इन बेटों ने अपने पिता को हर रोज याद किया है इसके अलावा हर वर्ष अपने पिता की याद में पुने तिथी के रूप में सभी समाज के सभी वर्गों सभी धर्मों के लोगों को गुला कर उनको भोजन कराने का कारे करते हैं उनको गुजरे आज 8 जुलाई 2022 को 10 वर्ष हो चुके हैं उनकी याद में लगातार पुने तिथी के रूप में समाज को याद करने का कारे किया जाता है यहाँ पर तेज प्रताब सिंग पूर्वसांसर्द समाजवादी पार्टी के दिगज नेता के अलावा कई नेताओं ने पुश्प अर्पित कर उनको याद भी किया आईए देखते हैं इस पूरी रिपोर्ट में अर्पित कर देखते हैं